नमस्कार दोस्तों, vle society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज वीडियो में बात करेंगे पीएम किसान सम्मान निधि योजना के बारे में, जिसके भीतर हर साल किसानों को छः हज़ार रुपये की जो पेमेंट है वो दो दो हज़ार रुपये की किस्तों में दी जाती है। लेकिन अभी सरकार ने उसके भीतर बड़ा अपडेट किया है कि जितने भी किसान हैं उनको हर साल जो है अपना ई के वाई सी कंप्लीट करवाना पड़ेगा अपना जो है पेमेंट पाने के लिए। तो अभी जो दसवीं किस्त आनी है उसके लिए जो किसान ई के वाई सी करने की कोशिश कर रहे हैं वहाँ पर उनको रिकॉर्ड not fund या इनवैलिड ओ टी पी की प्रॉब्लम आ रही है। तो इसका ये वाली प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे और कैसे आप अपना सक्सेसफुली पीएम किसान का ई के वाई सी वगैरह कंप्लीट करेंगे उसको बताने के लिए मैं लेके आ गया हूँ पीएम किसान की वेबसाइट पे। और यहाँ पे जाने के बाद देखो ई के वाई सी वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली से क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो दोस्तों को दिक्कत आ रही है कि यहाँ पे अपना आधार नंबर डालते हैं और यहाँ पे फिर ये जो कैप्चा कोड दिखाई पड़ता है उसको डालने के बाद जैसे यहाँ पे सर्च पे क्लिक करते हैं तो उनको रिकॉर्ड not fund का एरर आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों जिन दोस्तों के आधार में मोबाइल नंबर नहीं लिंक है उनके लिए एक गुड न्यूज़ है कि अभी जो सीएससी सेंटर होते हैं वहाँ से जाके आप ओटीपी या बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन के जरिए अपना आधार ई के वाई सी करवा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी बात करते हैं कि ये ओटीपी वाला जो प्रॉब्लम है, जिनको ओटीपी आधार ई के वाई सी करने के लिए नहीं सेंड हो पा रहा है उनको क्या करना है। तो दोस्तों आप सभी की सुविधा के लिए मैंने vle society की वेबसाइट पे एक डिटेल आर्टिकल लिख दिया है इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन का, उसको लिंक भी दे दिया है, वहाँ से जाके आप पढ़ भी सकते हो कि कैसे इसको सुधार करना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट है, किस तरीके से चीज़ें करनी है अगर आपको इस प्रोसेस को कंप्लीट करने में कोई समस्या आती है। अदरवाइज़ क्या करना है, सिंपली से मैंने यहाँ पर जैसे आपको प्रोसेस बताया है कि आधार नंबर डालने के बाद आपको ये जो कैप्चा कोड है वो डालने के बाद अगर नॉट फंड वाला एरर आता है तो सिंपली से इसको राइट क्लिक करके क्या करना है, ओपन इन न्यू टैब पे क्लिक कर देना है। फिर ये वाला जो कैप्चा कोड दिखाई पड़ रहा है इसको कहीं पे भी आपको इस तरीके से टाइप कर लेना है और यहाँ पे आपको जो है इस कैप्चा कोड को कॉपी कर लेना है, ठीक। और इस कैप्चा कोड को कॉपी करने के बाद यहाँ पे डाल देना है। ये वाला कैप्चा कोड जो दिख रहा है वो नहीं डालना है, आपने जो न्यू टैब में ओपन किया था वो वाला कैप्चा कोड डाल के यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे क्लिक करोगे आपको देखो मोबाइल नंबर इंटर करके गेट ओटीपी करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे जो भी नंबर आपका आधार कार्ड से लिंक है और कोशिश करिए कि आपके जो पीएम किसान रिकॉर्ड के साथ में लिंक है वो वाला यहाँ पे नंबर डालने की कोशिश करिए। जैसे कि अगर आपको नहीं पता है तो पीएम किसान वाले पे जब जाओगे तो यहाँ पे देखो बेनिफिशियल स्टेटस का ऑप्शन दिखाई पड़ेगा, वहाँ पे जाके आप आधार नंबर के ज़रिए जैसे ही आप यहाँ पे गेट डाटा पे क्लिक करोगे वैसे ही आपको यहाँ पे देखो सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिल जाएगा मोबाइल वाला, ठीक है। तो ये जो मोबाइल नंबर आपके पीएम किसान में लगा हुआ है और कोशिश करिए जो आपके आधार कार्ड के साथ में लिंक है वही वाला नंबर यहाँ पे डालिएगा और वो नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो अगर सर्वर पे ज़्यादा लोड नहीं है, सर्वर ठीक ठाक चल रहा है, तो आपके मोबाइल नंबर पे विद इन वन और टू मिनट्स एक ओटीपी प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। और काफ़ी दोस्तों को यहाँ पे दिक्कत क्या आती है कि जब भी वो अपना यहाँ पे ओटीपी डालते हैं तो उनको जो है, जैसे कि मैं यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर पे ओटीपी आया वो डाल के जैसे यहाँ पे आपको सबमिट करके दिखाता हूँ, तो आपको यहाँ पे देखोगे सबमिट फॉर ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करते हैं तो इनवैलिड ओटीपी आता है, ठीक है। तो इन केस में दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो सर्विस सर्वर पे हैवी ट्रैफिक होने के कारण आपको जो है ओटीपी जो आ रही है वो लेट हो जा रही है, एक्सपायर हो जा रही है, एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा सर्वर। दूसरी चीज़ क्या है कि जो मैंने आपको बताया कि पीएम किसान बेनिफिशियर हिस्ट्री में जाके आप देखोगे तो वहाँ पे आपको क्या होता है कि जो मोबाइल नंबर लिंक है वही वाला नंबर हो तो ज़्यादा कोशिश करिए। और दूसरी चीज़, अगर आपको ये ओटीपी और ये कैप्चा कोड वाले से फाइंड करने में दिक्कत आ रही है तो सिंपली से आप नज़दीकी सीएससी सेंटर पे जाइए, बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के जरिए यानी कि फिंगरप्रिंट के जरिए से यहाँ पे आप अपना आधार नंबर उनको देंगे, फिर वो वहाँ से आपका वेरीफाई कर देंगे। लेकिन अगर आप एक सी एस सी वीएलई हो और अभी आपको यहाँ पे आपके पोर्टल पे लॉगिन नहीं हो पा रहा है, या फिर आपको जो है यहाँ पे डालने के बाद यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट से ऑथेंटिकेट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए, एक दो दिन के भीतर वो आपको सारी प्रोसेस आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप सभी को वीडियो यूज़फुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ सभी दोस्तों जरूर पहुँचाएगा और दिए गए लिंक पर जाके इसके पूरे डिटेल आर्टिकल जरूर पढ़िएगा। अगर आपको कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।